Hello Friends, मैं आज आपको 2004 की 3 Iron ये एक romantic Korean movie explain करने वाला हूँ इस movie की IMDb rating 8 है और इतनी अच्छी rating ये movie dissolve भी करती है एक शादी शुदा औरत के साथ अलग type के affair की एक story है इस movie में जो भी main characters है इनका कोई भी dialogue नहीं है पर cinematography इतनी अच्छी है कि आपको जो भी इन characters को लग रहा है ये बताया जाता है इस movie में जो main characters है ये कभी भी बोलते नहीं पर इनके जो dialogue से है ये उनके emotions से कनवे हो जाते है बहुती कम dialogue और बहुती अच्छी cinematography इस movie में हमें दिखाई जाती है इस movie में जो भी सेन है इन सब के symbolic मिलिंग के साथ मैं आपको इस movie का explain करूँगा तो चलिए शुरू करते है movie स्टार्ट होती है और हमें हमारा main character के दिखाई गया है ये एक बहुती शान्द city में हमें दिखाई गया है बहुती कम लोग यहां रहे थे बहुती कम traffic विगरा होती है ये हमें अलग-अलग डोर पर जाकर अपने pomplets लगाता हो दिखता है ये hotels के pomplets होते हैं पूरे neighborhood में गुमता है और एक नए society में आचाता है उसने इस society में pomplets लगाये थे और अब वो हर डोर को चेक करा है इसका actual में एक plan होता है ये हर जगा जाता है और वहाँ अपने pomplets लगा कराता है जिस घर पे उसने अपने pomplets लगाया है उसका owner अगर उस घर में होगा तो वो ये निकाल कर रग दिखा अगर ये pomplet नहीं निकला होगा इसका मतलब एक घर पर कोई नहीं है घर का owner कहीं बाहर गया है केको फिर ये पता चलता है तो वो घर में घुश जाता है हमें आप यही दिखता है वो एक building में आ चुका होता है वहाँ फिर डोर देखता है जहाँ पर उसका pomplet अभी भी ठीटका हुआ होता है फिर वो डोर ओपन कर लेता है उसके पास डोर ओपन करने के लिए बहुत सारे tools विगरा भी होते है घर में अंदर जाता है तो एक phone machine भी check करता है वहाँ पर message होता है कि हम family vacation बाप बाहर गये है ये घर की family का message होता है ये घर में हमें shower लेते होए दिखता है वहाँ खाना बगाता है वहाँ बहुत सारे चीज़े करता है और अगर इस घर में कुछ टूटा फुटा होगा तो ये भी repair कर देता है जिस घर में वो जाता है अपने camera के साथ वहाँ एक photo ले लेता है जिस घर में भी वो जाता है उस घर में लोग जीस तरह से रह रहे थे यानि कि जो भी काम वो कर रहे थे ये सब काम वो करता है अब मैं आपको इस character के बारे में और भी बतातू ये एक free soul होता है जहाँ भी से जाना होता है वहाँ वो चला जाता है अलग-अलग शेहरों में गुमता है और यही trick वो करता रहता है जिस घर में कोई लोग नहीं रह रहे उस घर में जाता है उनकी lifestyle जीता है ये वहाँ से कुछ भी चोरी वेगरा नहीं करता एक ही life में अलग-अलग जीज़े experience करकर इसे रहना होता है जो गोर हो experience कर चुका है इसके एक memory वो फोटोज में लेता है अब next scene में हमें दिखता है कि जिस घर में के रह रहा था वहाँ की family फिर सी घर आ जाती है इस family में mother, father और son होते है यहाँ mother जरा नाराज होती है वो vacation पर जाकर आई है पर फिर भी उसे वो vacation अच्छी नहीं लगी थी इस family जो छोटा बच्चा जो होता है वो अपनी खिलोनों की gain लेकर आता है यह पहले तूट गई थी पर अब के नहीं इस रिपेर कर दिया है वो अपनी मदर पर point करता है उसकी मदर frustrated होती है तो केटी की चला दो और यह चला भी देता है यही सिन खतम हो जाता है नेक सिन में फिर से नए नेवरोड में हमें केटी दिखता है यह बहुत ही अच्छा नेवरोड होता है और बहुत ही बढ़ा यह घर होता है इस घर में वो आ जाता है घर में आने के बाद देखता है कि यहां कोई है या नहीं और वहाँ एक औरत होती है जिस वो spot नहीं कर पता वो बहुत ही चुपचाब वहा बेटी हुई होती है इसके face पर किसी के मारने की नीशान भी होती है ये डर कर वहाँ छुपकर एक कोने में बैठी हुई होती है फिर answering machine पर call आता है या इस औरत का husband जोता है वो answering machine पर message पेचता है वो उसे पुछता है क्या तुम अब भी मुझसे नाराज हो उसे हरी गर कर phone wake up करने के लिए बोल रहाता है उसे sorry भी कहता है वो कहता है मैंने तुम्हारे लिए बहुत कुछ किया है फिर भी तुम unsatisfied हो वो गुसा होकर उसे phone wake up करने के लिए बोलता है ये घर में ही चूपर रहती है ये फिर से अपना सब जो routine होता है वो करने लग जाता है उस घर में कपड़े दोता है अगर उस घर में कुछ टूटा फुटा होगा तो रिपेर करता है ये औरत अब केज जो भी सब कर रहा है ये देख रही होती है और वो कुछ भी आवाज नहीं करती और सिब आवसर करती रहती है इसका नाम हम क्रीम रखेंगे केज होता है वो घर के काम करकर बहुत ही सैटिसफाइड उसे महसूस होता है कि हमें एक प्लान को वाटर करते हो दिखता है नेकसे में हमें क्रीम दिखाए गई है और उसके पास एक पेंटिंग होती है और वो भी इसी प्लान की होती है यह प्लान क्रीम को ही रिप्रेजन करता है और के अब उसे वाटर कर रहा है क्रीम पूरी तरह से मुर्जा चुकी है पर अब इसके लाइफ को वो फिर से जिन्दा करेगा केक एक खौपी होती है जिसमें वह अमेशा गोल्फ खेलता है यह जो घर होता है इस घर में क्रीम के बहुत सारे फोटोज होती है क्रीम पहले मॉडलिंग करती थी कि जब इस घर में एक वेटिंग मशिन पर खड़ा होता है तो एक काम नहीं कर रही होती क्रीम के लाइफ का बैलंस रिपेजन करती है जब रात होती है और के सोया होता है तभी क्रीम दर्वाज खोलती है कि यह देखकर डर जाता है तभी फोन पर और एक मैसेज आता है इस मैसेज में उसका पती बोलता है कि अभी अभी फोन पीकप करो वरना में घर आ जाओंगा यह जब फोन चल रहा होता है तो खीक कपड़े वगरा वेहनता है और फिर से नई जगा पर जाने के लिए रेडी हो जाता है के फिर हमें हावे पर दिखा गया है इस औरत के साथ जो भी हो रहा है गलत हो रहा है इसके बारे में सोच रहा होता है थोड़ी देर बाद वो सोचता है और फिर से इसी घर में आ जाता है वो देखता है कि क्रीम शौर में है और वो रो रही है वो फिर उसे चियर अप करने के लिए थोड़ा सा म्यूजिक लगाता है थोड़ी दिर में क्रीम का husband भी वहा जाता है सब दरवाजे खुले होते हैं तो इसके लिए उसे डाटता है उसे पोच्छता है कि तुम फोन क्यों नहीं आंसर कर रही थी वो अपने business trip पर कुछ काम नहीं कर पाता तो इसका भी plan वो क्रीम पर ही करता है क्रीम को बोलता है कि मैंने तुम्हें कहा था कि तुम्हें ऐसे कपड़ी नहीं पहनने है उसे क्या पहनना चाहिए क्या नहीं इसके लिए भी उसे restrict करता है वो कहता है कि उसमें कहता हूँ वो तुम क्यों नहीं करती तुम्हें क्या लगता है कि मैं तुम्हें तकलिफ दूँगा उसके पास फिर वो बैटता है वो से जबरदसी करने कोशिश करता है कैसे देखानी जाता और के फिर इस घर के गार्डन में आ जाता है वो अपना गोल्फ का सामान लेता है और गोल्फ की प्रैक्टिस करने लग जाता है क्रीम का हजबन जब यह देखता है तो वो गुस्ता हो जाता है वो फिर पुलिस को कॉल कर देता है उसे रिपोर्ट कर रहा होता है और फिर वो गार्डन में भी आ जाता है गुल्फ के सब बॉल्स पड़े होते हैं कि अपना निशाना अब बदल लेता है क्रीम के हाजबन पर हो निशाना लगाता है और उसे बहुत बुरी तरह किसे इंचोर कर देता है क्रीम का हाजबन अब क्राउन पे गिर जाता है यह जो घर है इसमें क्रीम के बहुत सारे मॉडलिंग की फोटोज है एक शॉट में हमें दिखाएगा है कि यह क्रीम के मॉडलिंग के फोटो के साथ होता है और क्रीम है दिख रही होती है इसका मतलब अब जो है वो के फ्री है वार क्रीम वैसे पहली थी, मौडल की तरह थी, वो तब फ्रीज थी जब वो फोटोस निकाल रही थी अब वो के को देखकर वैसा ही फेर से फिल करना चाती है इस शौट से यह उन्होंने रिप्रिजेंट किया था और अब हमें दिखता है कि क्रीम अब के के साथ पाइक पर उसके चली जाती है वो अब उसके हस्बन के साथ ने रहना चाती के का जो भी रूटिन है, उस रूटिन में वो घुल में जाती है वो उसके साथ अलग-अलग नेवरोर्ज में जाकर पॉम प्लेट चिपका दिये और उसके साथ ही रहती है नेक सिन में हमें दिखता है कि के उसकी गोल की पैक्टिस कर रहा होता है वो एक कार्डन में खेल रहा होता है पर वो बॉल कहीं जाये ना इसलिए उसने उस बॉल को बान दिया होता है यह जब वो खेल रहा होता है तो बॉल के सामने क्रीम आ जाती है कि अपनी खेलनी की direction change करता है पर उसी direction में फिर से क्रीम आजाती है कि फिर अपना खेलना ही बन कर देता है यह represent करता है कि जो life है जिस तरह से वो जीता है उसके बीच में अगर क्रीम आगए फिर वो violence की तरफ नहीं मुढने वाला अब next गर में कीम और के आजाती है उसके फोटो को निकाल लेती है उसके फोटो को निकाल कर वो फिर से फ्रेम में नगाती है पर इस बार उसने वो कट करकर लगाया होता है अनसॉल पजल की तरह अलग अलग जगा पर ये फोटो कट करकर उसने लगाया होता है यह photo represent करता है कि जैसे हम cream को देखते है वैसी वो नहीं है इसमें बहुत सारे layers से वो एक human being है जिस तरह से human beings complicated होते है उसी तरह से वो भी है उसके husband ने उसे कहा था कि मैंने तुम्हारे लिए बहुत कुछ किया है पर फिर भी थुम ऐसा क्यों करती हो इतनी simple सब कुछ चीज़े तो हमें दिखता है बहुत सारा खाना वह cream के लिए बनाता है यह सब खाना वह उससे दे देता है यहा वह उसके लिए पहुती कहरी है यह हमें दिखता है और फिर 나중에 मैंने आपको बता था कि क्रीम एक plant को represent करती है उसी plant को K फिर से water कर रहा होता है थोड़ी दर में घर के बाहर photograph की जो girlfriend होती है वो आ जाती है कोई door open नहीं करता तो वो चली भी जाती है पर अब K और क्रीम यहां नहीं रह सकते कि जिस तरह से हर घर में फोटो लेता है उसी तरह से वो फोटो ले रहा होता है पर क्रीम भी इस फोटो में आ जाती है उसके life का अब वो पार्ट बन चुकी है यह scene represent करता है हमें फिर से एक नए घर में वो दिखाए गए है या एक boxer का घर होता है इस घर में वो जाते है, drink वगरा करते है music चलाते है, enjoy कर रहे होते है जब रात होती है, तो वे दोनों एक दूसरे के साथ intimate हो जाते है इस घर में जो boxer रह रहा था, वो honeymoon पर गया था रात में एक घर वापस आ जाता है वो जब इन दोनों को देखता है, केक को बहुत ही मारता है रात में फिर के और क्रीम यह दोनों एक bench पर बैठते है क्रीम उसके लिए noodles में रहा लाती है वोसे वो अपने हाथों से खेलाती है थोड़ी देर बाद फिर से के अपनी goal practice करने लग जाता है इस बार वो जब goal practice कर रहा होता है, उसका ball restricted नहीं रहता वो ball बहुत ही दूर चला जाता है वो इसके वज़े से एक आदमी का accident हो जाता है जिस car में accident हुआ होता है, वहाँ एक लटकी होती है जो बहुत ही injured हो चुकी होती है केको यह देखकर बहुत ही बुरा लगता है वो रोने लग जाता है केको लगता है कि वो सब control करवा रहा है पर life में कुछ चीज़े आपके हाद में नहीं होती control करवाना रात में दोनों फिर से नए घर पर आ जाते है जब सुपह होती है, फिर से अपना routine स्टार्ट कर देते है इस बार नया घर वो ढूंडते है जब वो बिल्डी में आते है और घर खोलते है तो इसे smell आ रहे होती है जब यह चेक करते है तो वहाँ एक आदमी मरा पड़ा होता है कि यहाँ से निकल जाने वाला होता है पर क्रीम यही रुखती है यह आदमी अपने मुझ से खुन आकर मर गया होता है तो यह सब खुन वेगरा यह सब साप करते है कि यह कॉल करकर देखता है इस आदमी के सन को यह कॉल लगता है पर यह कुछ भी नहीं बोलता जब यह दोनों इस घर में खाना खा रहे होते है तो थोड़ी देर बाद इस आदमी का सन और उसके डॉटर इनलो आ जाते है वो चेक करता है कि उसके फादर का है वो उसके फादर उसे कही भी नहीं मिलते वो इन दोनों को फिर घर में रुखने के लिए बोलता है और पुलिस को कॉल कर देता है पुलिस फिर हमें के और करीम को investigate करते हुए दिखती है के का camera उनके पास होता है वो figure out करता है कि बहुत सारे घरों में रहा है करीम मिसिंगे ऐसा उसके husband ने रिपोर्ट किया होता है ये पुलिस फिर उसके husband को कॉल कर देते है ये पॉलिस ऑफिसर जब के को धमगाता है तब के उस ओल्ड मैन की लोकेशन दे देता है एक्चॉल में के ने इस ओल्ड मैन को एक प्रॉपर बरियल दिया होता है उसके घर के पास ही एक पेड़ की नीचे उसे गार देता है तो ये चेक करने के लिए जो आदमी जाता है वो ओफिसर के पास आकर उसे कहता है इसे बहुत ही अच्छी तरह के इससे गारा गया था उस ओल्ड मैन का इसने इतना खैल किया था कि ये उसका एक्चॉल में सन हो क्रीम का पती उसे अपने घर लेकर आता है उसे कहता है ये बहुत ही सौरी हूँ तुम जब चली गई थी तो मुझे सोचने में वक्त मिला था मैं अब बदल चुका हो तुम जब गई थी तुमारे पैरेंट्स को में मैंने बहुत सारे पैसे बेचे है वो से अशुर करता है कि मैं आपसे अच्छे से रहूँगा मैं तुम्हें कभी भी हट नहीं करूँगा क्रीम अभी भी उसे रिस्पॉंस नहीं देती क्रीम का पदी अब चीर जाता है और डिरिक्टिव को कॉल करता है इस डिरिक्टिव को वो पैसे देता है और केको एक सुमकसान जगा वो लेकर आते है के निकरिम के बदी को गोल्फ बॉल्फ से मारा था अब यही उसका बदी के के साथ कर रहा है थोड़ी देर बाद के को बजाने के लिए पुलिस ओफिसर आ जाते है तो के उस पुलिस ओफिसर पर ही जपक जाता है अब हमें केट आरेकली प्रिजन में दिखाय गया है उसके जो इन्मेंट्स होते उनके सामने वो imaginary golf खेल रहा है इससा pretend करता है इसमें से एक इन्मेंट उसका imaginary golf टॉल है यह चीन लेता है इसी वज़े से इन दोनों में fight हो जाती है और solitary में cake को रख दिया जाता है जब cake को check करने के लिए वहाँ guard आता है तो ketchup जाता है उसे वो pretend कर रहा होता है कि वो वहाँ exist नहीं करता guard को अंदर आना पड़ता है उस पर चीट गया होता है तो उसे बहुत मारता है आत्मे क्रीम का husband उसके पास आ जाता है वो कहता है कि मैंने क्या गल्त किया है क्रीम कुछ भी बोलने रही होती है वो cake के साथ रह रही थी उसपर भी रनाराज होता है उसे फिर वो slap कर देता है क्रीम भी इस पार रुकती नहीं और वो उसको भी मारती है क्रीम की care करने वाला कोई नहीं था के ने उसकी care की थी और अब उसे फिर से अच्छा लगने लगा है वो उस पे अत्याचार नहीं होने दे रही वो उसे मार दी है के फिर से उसने जो guard को जला दिया था वो ही देता है guard अंदर आता है और उसे बहुत मारता है next दिंग cream घर पर होती है तो उसे जो भी कपड़े अच्छे लगते है वो पेहनती है बाहर जाती है और पहले जो एक घर में वो गई थी उस घर में वो पहुच जाती है वो आइस घर में जो रहता है वो एक आदमी वहाँ है वो अंदर आती है उसे कुछ भी नहीं बोलती वो कहता है कि क्या तो मैं help कर सकता हो पर वो directly उसके घर में चली जाती है उसके bed पर सो जाती है इस आदमी की थोड़ी दिर बाद wife आती है उसे पुछते है कि ये कौन है ये आदमी कहता है कि मुझे नहीं पता उसे जाक कर उठाने वाली होती है पर ये आदमी कहता है कि थोड़ी देर से सोने दो क्रीम जब अपनी नीन से जाकती है तो वो directly चलने लग जाती है फिर से अपनी घर आ जाती है क्रीम जो के के साथ महसूस कर रही थी उसे फिर से एक बार महसूस करना था करीम का बदी घर पर उता है उसे पूछता है कि तुम कहा गई थी मैं तुम्हें कही भी जाने के लिए मना किया था करीम उसे कुछ भी नहीं बोलती कि फिर से अपनी सेल में छुप जाता है इस बार कार्ड जब उसे देखने के लिए आता है तो guard के पीछे हो छिप जाता है guard फिर उसकी shadow देख लेता है और उससे बहुत ही मारता है guard उसे कहता है कि तुम्हारी shadow को तुम नहीं control कर सकते इस cell में कि हमें meditate करता हो दीखता है वो एक fist बनाता है और अब इस fist को open करता है और fist open करने के बाद हमें इसमें एक आग दीखती है यह represent करता है कि कि जिस तरह से रह रह रहा था इसमें वो confined था पर अब उसे सब कुछ दिख रहा है उसे सब कुछ knowledge आ चुका है क्रीम खीड़की से बाहर देख रही होती है तो उसका पदी उसके पास आता है उसे कहता है कि तुम उसके लिए wait कर रही हो कब prison से बाहर निकलेगा उसकी तुम रहा देख रही हो अब क्रीम का पदी उसे कहता है कि हम move out कर लेंगे वो घर sale करने वाले agent को call करता है वो क्रीम उससे उसका mobile चीन लेती है के को चेक करने के लिए इस बार जब guard आता है तो उसे कही भी देख नहीं पाता कि अब इस jail से escape कर चुका है जो police officer के को investigate कर रहा था उसके पास हो आता है और उसे बहुत मारता है कि कहा है इसे वो figure out नहीं कर पाता और मार खाता है के हमें भी इस scene में कही भी नहीं दीखता इसका मदलब है के अब invisible हो चुका है इसका मदलब क्या है यह मैं आपको movie के end में बताऊंगा हमें boxer का घर फिर दिखाये गया है boxer और उसकी जो wife होती है इन दोनों में जगड़ा चल रहा होता है boxer की wife को लग रहा होता है कि boxer का affair हो रहा है या फिर उसे कोई घर पर है ऐसा मैसूस होता है वो पूरे घर में चांत है और वहाँ कोई भी नहीं होता इस boxer ने अपना poster घर में लगा होता है जब वो इस poster को देखता है तो उसकी आख वहाँ से missing होती है इसका मतलब है कि किसी लोग को भी अपने आपको देखने नहीं दे रहा अगर लोग उसे देखेंगे नहीं वो अलग अलग जगा पर अपनी बैट मारता है पर वहाँ कोई भी नहीं होता वो फिर अपनी girlfriend को call करता है वो उसे घर में आने के लिए बोलता है वो जब घर पर आती है तो वे दोनों intimate होने के कोशिश करते है तभी उन्हें लगता है कि इस घर में के है हम देखते हैं कि cream की जो फोटो थी है वो सही से लग चुकी थी पर अब फिर से के उसे अलग अलग जगा पर लगा देता है क्रीम जैसा उसके फोटो का चाहती है उसी तरह से एड़ेस कर देता है फोटोग्राफर और उसकी girlfriend जब देखती है तो वहाँ से फोटो मिसिंग होती है यह दोनों फिर बहुत ही डर जाते है क्रीम के पदी को कॉल आ जाता है और उसे पता चल जाता है कि अब जेल से फरार हो चुके आए जब रात होती है तो क्रीम के पदी को भी लगता है कि उसके घर में कोई है वो भी अपनी गॉल्ट बैट लेता है और हवा में मारने लग जाता है उसे वो कही भी नहीं मिलता, वो जब बेड में सोने के लिए आता है तो क्रीम से कहता है कि वो अब यहाँ आ सकता है जब midnight होती है, तब क्रीम उठती है और घहम में केक को ढूरने लग जाती है वो जब एक mirror के पास आती है, तो उसे वहाँ के दिखता है उसका husband भी उसके पास आता है, पर उसे केक कही भी नहीं दिखता क्रीम को पता है कि केक को अब कोई भी देख नहीं पा रहा तो अपनी बदी को फिर से I love you कह देती है उसका बदी खोश हो जाता है और उसे हग करता है उसके बदी ने जब उसे हग क्या होता है तो पीछे से केक और क्रीम दोनों किस कर रहे है ऐसा हमें दिखता है इस फ्रेम का मतलब है कि इसी घर में अब ये तीनों रहने वाले है केक को कोई देख नहीं पा रहा तो यहां आसानी से वो रह सकते है अगले दिन क्रीम बहुत सारा बेकफास बनाती है उसका पती बहुत ही खुश हो जाता है वो जादा ही मुस्कुर आ रहे होती है उसका पती उसे कम मुस्कुर आने के लिए और बेकफास करने के लिए बोलता है उसका हजबन विर्खुश हो कर काम के लिए निकल जाता है के और क्रीम एक दुनों को किस करते हैं और इसके बाद एक ही weight scale पर हमें दिखाय गए है जैसा हमने movie के first में देखा था कि उसके घर में जो weighting machine थी उसको वो रिपेर कर रहा था गेम के जो life का balance है वो रिपेर करना चाहता था पर इस बार वो ये कर चुका है movie खदम होती है और screen पर एक message आता है इस message में कहा जाता है कि आप dream में रह रहे हो या reality में ये differentiate कर पाना बहुत ही difficult है यह movie कदम हो जाती है पर के के साथ क्या हुआ था यह आपको आप मैं explain करूँगा director ने जिस तरह से ये story बताई है इसके अलग-अलग interpretations आप कर सकते हो हमें कि ये meditation करता हो दिखा है पूरा हो जाता है इसका second explanation है कि जब के cards को जलाओ दे रहा था हमेशा वो छिपता रहता था जब guard ने उसे बहुत मारा था वो सचमुच में वहां बर चुका था अब जिस guard ने उसे मारा था ये trouble में आ सकते है तो इसलिए इनने एक cover up story की थी उनने कहा था कि के jail से फरार हो चुका है ये जो भी सब हो रहा था ये के की soul कर रही थी इस movie का जो third explanation है वो हम cream के perspective से देख सकते है movie के last में एक line आई थी और उसमें कहा गया था कि dream में हम जी रहे है या reality में हमें पता नहीं है ये बहुत ही hard गया है न ये world बन जाता है इसका मदलब है cream ये सब imagine करी है उसे लग रहा है कि prison से वो escape हो चुछ उसके मन में वो fix कर ले थी है कि के हमेशा उसके साथ ही रह रहा है और अपने life का balance को करना चाहती है इसलिए वो फिर से अपने पती के साथ अमेंड्स जो होती है वो सही कर लेती है इसी तरह से अलग-अलग explanation के साथ ये movie हमें छोड़ कर चली जाती है बहुत ही अलग तरह की story थी आपको ये movie कैसी लगी प्लीज मुझे comment session में बताना आपको अगर कुछ movie suggestion हो हो भी आप वहाँ बता सकते है अगर आपको एक वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आता रहता हूँ तो इसलिए आप subscribe भी कर दीजेगा बेल notification आइकोन भी दबा दीजेए यानि कि आपको सब movies मिलती रहे है हम भीर से मिलेंगे नए explanation की साथ तब तक के लिए thank you और अपने आपका आप खैल रखिये